Hello friends, welcome to best English classes. आज हम पढ़ रहे हैं एक नाइजीरियन राइटर Wole Soyinka की लिखी पोएम टेलीफोन कन्वर्जेशन। इसे 1963 में लिखा गया था। यहाँ पर एक फ़ोन कॉल की बात हो रही है एक लैंड लेडी और स्पीकर के बीच में। जो स्पीकर हैं वो ब्लैक हैं, अफ्रीकन हैं और वो किराए पर एक अपार्टमेंट चाहते हैं। लैंड लेडी बहुत ही प्लीजेंट है, पर वो तभी तक प्लीजेंट है जब तक उन्हें नहीं पता कि स्पीकर अफ्रीकन है। और जब उन्हें ये पता चलता है तो वो ये जानना चाहती हैं कि वो कितने काले हैं, उनकी स्किन कितनी काली है। रिस्पॉन्स में स्पीकर बहुत ही क्लेवरली उनका मजाक उड़ाते हैं, उनकी इग्नोरेंस का, उनके प्रेजुडिस होने का, उनके पूर्वाग्रहों का, और उन्हें डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं कि लोगों को करेक्टराइज करना उनके स्किन के कलर से ह्यूमैनिटी को ख़त्म कर रहा है। तो आइए हम लोग इसकी समरी देखते हैं। तो अच्छी प्राइस लग रही थी और लोकेशन भी फाइन थी। लैंड लेडी ने वादा किया था, उन्होंने ये कहा था कि वो बिल्डिंग पे बहुत कम रहती हैं। बस एक ही चीज़ कन्फेस करनी बाकी थी जो कि मेरे खुद के लिए भी बहुत इम्पॉर्टेंट थी। तो मैंने उन्हें कहा, मैम मैं आपको पहले ही बता दूं, मैं वहाँ पर आकर अपनी एक ट्रिप वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ। तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ, I am black, मैं काला हूँ, यानी मैं अफ्रीकन हूँ। अब फ़ोन पर दोनों ही तरफ साइलेंस था। उस साइलेंस में मैं सुन सकता था वो टेंशन जो लैंड लेडी के प्रीजुडिस और उसके मैनर्स में हो रही थी। पर फाइनली वो बोली, और वो ऐसे बोली, एक इस प्रकार के पर्सन के रूप में बोली जिन्होंने ज़रूर बहुत अच्छी खासी लिपस्टिक लगा रखी होगी और उनके मुंह में एक गोल्ड कोटेड सिगरेट होल्डर भी होगा, लंबा सा। अब मैं एक बड़ी अजीब सी पोजीशन में था, क्योंकि उन्होंने बहुत ही ब्लंट तरीके से, बहुत ही डायरेक्टली ये पूछ लिया कि how dark are you, तुम कितने काले हो। अब मुझे पहले एक पल लगा ये रियलाइज़ करने के लिए कि कहीं मैंने उन्हें गलत तो नहीं सुना, पर उन्होंने अपनी बात को रिपीट किया, क्या तुम थोड़े काले हो या एकदम काले हो। ऐसा लग रहा था कि वो बहुत ही सिंपल तरीके से मुझसे कह रही हैं कि या तो बटन ए को दबाओ या बटन बी को दबाओ किसी टेलीफोन बूथ में, ताकि आप फ़ोन कर पाओ, या फिर कॉइन वापस आ जाएंगे उसमें से।
उनकी पोलाइट स्पीच के पीछे की गंदी बदबू को मैं महसूस कर सकता था। यहाँ पे गंदी बदबू से मतलब है उनकी गंदी सोच से। मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं किसी रेड फ़ोन बूथ में हूँ, एक रेड मेल बॉक्स के पास हूँ, एक रेड डबल डेकर बस में हूँ, जिसके टायर स्क्वेल्च कर रहे हैं गर्मी की वजह से। तो पर इस तरह की चीज़ें अक्सर होती हैं, ये सच में होती हैं। मेरे रूड साइलेंस से वो थोड़ी शर्मिंदा हुई। मैंने हार मानी, मैंने पूछा थोड़े से कंफ्यूजन में और शॉक में क्लैरिफिकेशन के लिए। वे बड़ी अच्छी थी। उन्होंने अपने शब्दों को ठीक से जमाया और फिर से पूछा, क्या आप काली चमड़ी वाले हो या फिर हल्के काले हो? इस बार उन्होंने बड़ी सेंसिबल बात की थी। तो मैंने जवाब दिया, क्या आप मुझसे ये जानना चाह रही हैं कि मेरा स्किन का कलर रेगुलर चॉकलेट जैसा है या मिल्क चॉकलेट जैसा है? तो ये अब एक क्लेवर तरीके से उनका मॉक कर रहे हैं कि आप देखिए आप कितने थॉटलेस हो और कितने इम्पर्सनल हो। फिर मैंने तुरंत जवाब दिया, क्योंकि उन्होंने एक बहुत ही फॉर्मल तरीके से कंफर्मेशन दिया कि हाँ हाँ मैं यही जानना चाह रही हूँ। तो मैंने फिर से मेरा आंसर चुना और मैंने बोला, मेरा स्किन का कलर वेस्ट अफ्रीकन सेपिया जैसा है। सेपिया एक टाइप का कलर होता है। भाई मेरे पासपोर्ट में तो ऐसा ही है। और फिर से साइलेंस था दोनों तरफ। वो इमेजिन कर रही थी उन सारे रंगों के बारे में जो वो सोच सकती थी या बता सकती थी। बट जल्दी ही फिर उनकी असली फीलिंग्स बाहर आ गई और उन्होंने बहुत ही हार्श तरीके से फ़ोन पर बोला, ये क्या होता है? मुझे नहीं पता ये क्या होता है। मैंने उन्हें कहा, ये एक ब्रूनेट कलर है। ये तो काफ़ी काला होता है ना, नहीं क्या? पूरी तरह नहीं, मैंने कहा। मेरा चेहरा ब्रूनेट है, बट आपको मेरा बाकी का शरीर देखना चाहिए मैम। मेरे जो हथेलियां हैं और पाँव के जो तलवे हैं वो ब्लीच्ड ब्लॉन्ड कलर के हैं, जैसे ब्लीच्ड ब्लॉन्ड हेयर होते हैं वैसे हैं। मैम अनफॉर्चुनेटली मैं जब बैठता हूँ तो बार बार बैठने की वजह से, फ्रिक्शन की वजह से जो मेरा बट है, जो मेरा पिछवाड़ा है, वो एकदम काला है, एक काले बड़े कौवे रेवन जैसा है। रुकिए मैम, रुकिए, हैंग ऑन, एक पल के लिए रुकिए। ऐसा लग रहा था कि बस वो फ़ोन रखने ही वाली हैं धड़ाम से। मैंने कहा, मैम क्या आप खुद नहीं देखना चाहेंगी? <laughs> तो ये आपने देखा कि रेसिज्म एक कितनी बड़ी मुसीबत है, कितनी बड़ी समस्या है इस दुनिया की, कितना बड़ा एक सोशल इविल है जहाँ गोरे काले का भेदभाव होता है। यही इस पोएम की थीम भी है।
I hope ये पोएम आपको समझ में आ गई होगी। यदि आपको हमारा ये छोटा सा प्रयास अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को हिट करें, पोएम को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दें, बताएं और ऐसी कौन सी पोएम्स हैं, नॉवेल्स हैं जिनका Hindi आप मुझसे चाह रहे हैं। साथ ही अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप पर शेयर भी करना। आज के लिए बस इतना ही, जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much.